खाना बनाने के लिए जो बेसिक मसाला तैयार किया जाता है उसमें से coconut और प्याज का मसाला कैसे बनाया जाए ये आज हम देखेंगे। अगर आपके पास ये रेडी रहता है तो आपका काम तो फटाफट से होता ही है, प्लस आपको कोई भी gravy बनाना बहुत ही इजी आसान लगने लगता है।
स्वागत है आप सभी का सावई में।
तो एक नज़र Ingredients पर। तो हमने यहाँ पर लिया है एक medium sized dry coconut जो कि 100 ग्राम है। नारियल के बाद हमने यहाँ पर लिए हैं तीन medium sized प्याज, उसमें से आधा मैंने रख दिया है, मतलब यहाँ पर मैंने टू एंड हाफ इस्तेमाल किए हैं। कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल डालकर हमने उसमें ऐड किया है कटा हुआ प्याज। तो यहाँ पर आपको ज़्यादा ऑयल डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि वैसे भी ये पेशेंस का ही काम है, इसमें आपको थोड़ा सा टाइम तो ज़रूर लगेगा। अब यहाँ पर आप जो भी कढ़ाई यूज़ कर रहे हैं, चाहे तो लोहे की या नॉन स्टिक, आप श्योर रहिए कि आपका जो जो प्याज है वो नीचे से लगेगा नहीं, क्योंकि अगर ये नीचे से लगता है तो फिर आपकी पेस्ट का कलर बदल जाता है, ऑब्वियसली आपकी gravy का कलर भी बदल जाएगा और स्वाद भी बदल जाएगा। तो आप भी मेरी तरह कर सकते हैं कि आप जब भी खाना बना रहे हैं तो एक गैस स्टोव पर इसे रख दीजिए, तो आराम से ये अपने आप फ्राई होता रहेगा और बीच-बीच में बस इसे हिलाते रहिए। इसके साथ साथ ही मैंने गार्लिक क्लोव्स ऐड कर दिए हैं क्योंकि गार्लिक का जो रॉ स्मेल रहता है वो थोड़ा सा इससे चला जाता है। प्याज को हम थिन स्लाइसेस में कट करेंगे। जितना थिन आप इसे कट कर सकते हैं उतना ही ये ज़्यादा जल्दी फ्राई हो जाएगा। इसमें जो नारियल और प्याज का प्रपोर्शन हम ले रहे हैं वो आपकी gravy पर भी कभी-कभी डिपेंड करता है, प्लस डिफरेंट रीजन में ये प्रपोर्शन थोड़ा सा इधर-उधर हो सकता है, मतलब रीजन वाइज भी ये प्रपोर्शन बदलता है। पर जनरली मैं किसी भी gravy के लिए ये इसी प्रपोर्शन में यूज़ करती हूँ। तो ये जो मसाला है आप वेज से लेकर नॉन वेज तक किसी भी gravy में आराम से यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि कूरमा, पनीर मट पनीर, मूंग मटर जैसी कोई भी gravy आपको बनानी है तो आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। ये ना सिर्फ आपकी gravy थिकन करता है बल्कि इसे उसकी लज्जत भी बढ़ाता है। इस तरह से प्याज का कलर आना चाहिए। उसके बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे ginger और नारियल। यहाँ पर ड्राई coconut की जगह है रेगुलर नारियल का भी इस्तेमाल किया जाता है। तो ऊपर मैं सोलकढ़ी का लिंक भी दे रही हूँ। सो उस वीडियो में हमने देखा था कि किस तरह का नारियल हमें सोलकढ़ी के लिए इस्तेमाल करना है। तो वहाँ पर जो नारियल हमने सोलकढ़ी के लिए इस्तेमाल नहीं किया था उस तरह का नारियल हमें इस पेस्ट में इस्तेमाल करना है। मतलब कि जो नारियल सूखने की तरफ बढ़ रहा है वो नारियल आपको इस पेस्ट में ज़्यादा टेस्ट देगा।
अब आप इसे नहीं छोड़ सकते, इसे कंटिन्यूसली हिलाते रहना है और रोस्ट करना है।
आप चाहे तो प्याज को निकाल लीजिए पहले और फिर बाद में कढ़ाई में नारियल ऐड कर दीजिए, पर मैं थोड़ा सा आलस का काम कर रही हूँ, मैं उसी में ऐड करूँगी।
तो अब ये आप पर डिपेंड है कि आप किस तरह का नारियल किस gravy में इस्तेमाल करना चाहते हैं। तो जितना coconut ड्राई है उतना ही आपको gravy को कलर और स्वाद दोनों ही अच्छा आएगा। आप चाहे तो इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काट सकते हैं या फिर मेरी तरह कद्दूकस कर सकते हैं, पर कद्दूकस करना थोड़ा सा अच्छा रहता है क्योंकि फिर इसे आप अच्छी तरह फ्राई कर सकते हैं। तो अगर आपको कंटेंट अच्छा लगे तो शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिए ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मैंने यहाँ पर धनिया भी दिखाया है, तो आप चाहे तो इसे पीसते वक्त धनिया भी ऐड कर सकते हैं, पर मैं आज धनिया ऐड नहीं कर रही हूँ।
मैं इसमें पानी डालकर पीसने के बाद ही इसे कंटेनर में निकाल कर फ्रिज में रख देती हूँ और ये वन वीक तक आराम से चल जाता है। पर अगर किसी वजह से आपके यहाँ ये ख़राब हो रहा है जल्दी से, तो आप क्या कर सकते हैं कि इसे फ्रिज के जगह फ्रीज़र में रख सकते हैं। पर फ्रीज़र में रखने से क्या होगा कि जब आपको ज़रूरत होगी तब आप जब इसे निकालेंगे तो ये तुरंत आप इसे इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, इसे पहले नॉर्मल करना पड़ेगा। तो उसके बजाय आप क्या कर सकते हैं कि इसे ऐसे ही कंटेनर में भरकर फ्रिज में रख दीजिए और जब ज़रूरत हो उसमें से थोड़ा सा निकाल कर फिर मिक्सी में चला लीजिए, या फिर इसे बिना पानी डाले आप पहले मिक्सी में जितना बारीक हो सके उतना बारीक बनाइए और कंटेनर में डालकर फ्रिज में रख दीजिए, तो ये ख़राब नहीं होगा। और उससे क्या होगा कि जो ginger और गार्लिक हमने मिलाया है वो इवनली पूरी पेस्ट में मिल जाएगा। और फिर जब ज़रूरत है तब आप उसमें से थोड़ा सा निकाल लीजिए और फिर पानी डालकर फाइन पेस्ट बनाकर gravy में यूज़ कीजिए। तो अब ये हो चुका है, अब इसे गैस बंद करेंगे और ठंडा करेंगे। पीसते वक्त इसमें कम से कम पानी ऐड कीजिए और फिर कंटेनर में निकाल कर फ्रिज में रख दीजिए। Thank you.